Hello friends, welcome to my YouTube channel. बच्चों को बिस्तर गीला करने की आदत से छुटकारा दिलाने के लिए आज मैं आपके साथ एक बहुत ही पावरफुल और इफ़ेक्टिव आसान घरेलू नुस्खा लेकर हाजिर हूँ, जिसे आप आसानी से बच्चों के बिस्तर गीला करने की आदत से छुटकारा दिला सकते हैं। यदि बच्चे बिस्तर गीला करते हैं तो माँ और बच्चों दोनों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आज हम कुछ ऐसे ही पावरफुल इफ़ेक्टिव असरदार घरेलू नुस्खा के बारे में जानेंगे, जिसे आप आसानी से बच्चों को यदि देते हैं तो उन्हें बिस्तर गीला करने की आदत से छुटकारा मिलेगा। बच्चे यदि छोटे हैं, तीन साल के छोटे, तो बिस्तर गीला करते हैं तो कोई बात नहीं। यदि तीन साल से बड़े हो जाते हैं बच्चे और यदि वो बिस्तर गीला करते हैं तो हमें ध्यान देना चाहिए और हमें कुछ ऐसा उपाय करना चाहिए ताकि बच्चों को कोई भी साइड इफ़ेक्ट ना हो और आसानी से उन्हें बिस्तर गीला करने की आदत से छुटकारा भी मिल सके। तो आज मैं आपके साथ एक बहुत ही पावरफुल और इफ़ेक्टिव नुस्खा शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट पर ज़रूर देखें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा और लोगों को भी मिल सके। हम सभी जानते हैं दूध कैल्शियम का स्रोत है और काफ़ी अच्छे मात्रा में दूध में कैल्शियम पाया जाता है। जो बच्चे बड़े सभी के लिए दूध बहुत ही ज़रूरी है। बच्चे आसानी से दूध पी भी लेते हैं। तो आज मैं आपके साथ दूध में कुछ ऐसे चीज़ मिलाकर बच्चों को देने के बारे में बात करेंगे जिससे बच्चों को पीने में आसान हो, अच्छा भी लगे उन्हें और वो आसानी से दूध पी सके और उन्हें बिस्तर गीला करने की आदत से भी छुटकारा मिल सके। बच्चे जितना दूध पी पाते हैं उतना ही आपको लेना है और लेना है एक चम्मच तिल, काला तिल, जो आसानी से मार्केट में मिल जाती है। ये वही काला तिल है जिसे हम गुड़ के साथ लड्डू बनाकर खाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको लेना है एक चम्मच इस काला तिल को और इसे बारीक दरदरा कर लेना है, या आप चाहे तो बारीक ग्राइंडिंग भी कर सकते हैं, लेकिन हमें एक चम्मच से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लेना है, बच्चों को देना है इसलिए। एक गिलास गुनगुना दूध लेंगे। एक गिलास दूध में एक चम्मच जो हमने काला तिल को दरदरा करके रखा था उसे डालेंगे और मीठा के अनुसार हमें गुड़ लेना है। गुड़ बिल्कुल ज़्यादा नहीं लेना है, जितना कि बच्चे मीठा पीना पसंद करते हैं। दोनों को अच्छी तरीके से मिला लेना है, या आप चाहे तो दूध में तिल को अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक तो पका भी सकते हैं। इस तरीके से अच्छी तरीके से पकाकर या मिलाकर बच्चों को रात में सोने से पहले दे। यदि बच्चे आसानी से पी लेंगे तो इसे आपको लगातार देना है, एक या दो दिन देकर नहीं छोड़ना है। लगातार देते रहेंगे तो आपको बच्चों में पहले से काफ़ी इम्प्रूव मिलेगा और धीरे-धीरे बिस्तर गीला करने की आदत से उन्हें छुटकारा मिलेगा।
तो एक बार आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा और लोगों को भी मिल सके। नमस्कार।